Hello everyone, welcome back. आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल Restaurant Style Butter Chicken ki recipe लेके आई हूँ। बहुत ही इजी तरीके से सारे tips and tricks बताऊंगी, तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन लिया है, जिसको मैंने अच्छी तरह से धो के साफ कर लिया है। अब उसमें थ्री टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल देंगे, वन टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, वन टीस्पून रेड चिली पाउडर डाल देंगे, थ्री टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे और टू टीस्पून जीरा पाउडर डाल देंगे। अब उसमें हाफ कप गाढ़ी दही, जिसको मैंने दही को छन्नी में ऐसे रख के उसका पानी निकाल लिया था ताकि जो दही है थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। आप उसमें हाफ नींबू की रस डाल देंगे और डाल के सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद नमक डाल लेंगे थ्री टीस्पून्स और नमक डाल के दोबारा अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके आधा घंटे से एक घंटे रेस्ट के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने ग्रेवी के लिए दो प्याज लिया है, अदरक लहसुन लिया है, तीन से चार हरी मिर्च लिया है और तीन टमाटर लिया है। अब एक कढ़ाई में टू टेबल स्पून बटर डाल देंगे और बटर डालने के बाद जो मैंने ग्रेवी के लिए मसाला लिया था, अदरक और लहसुन डाल लेंगे और दो प्याज जिसको मैंने स्लाइस करके कटा हुआ है तो प्याज को डाल देंगे और दस से पंद्रह काजू लिया है। आप सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तीन टमाटर को जिसको मैंने बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है तो टमाटर को भी डाल दिया है मैंने। अब नमक डाल देंगे और जीरा पाउडर डाल देंगे और टू टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे। आप सारे चीज़ों को पाँच से सात मिनट तक सौटे कर लेंगे, जब तक जो प्याज और टमाटर है वो नरम ना हो जाए तब तक। आप चाहे तो थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हो ताकि जो प्याज और टमाटर है वो जल्दी से नरम हो जाए। जब प्याज और टमाटर नरम हो जाएंगे तो गैस को ऑफ कर देंगे और मसाले को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जब ठंडा हो जाए तो मिक्सर जार में डाल देंगे और डाल के फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है। अब जो मैंने एक घंटे से चिकन को मैरिनेट करके रखा था तो चिकन को डाल देंगे और डाल के चिकन को फिफ्टी परसेंट तक कुक कर लेंगे। तो दोनों तरफ अच्छी तरह से कुक कर लेंगे ताकि जो चिकन है एक बढ़िया कलर भी आ जाए और चिकन फिफ्टी परसेंट तक कुक हो जाए। अब यहाँ पर मैंने चिकन को कढ़ाई में फ्राई कर रही हूँ। आप चाहो तो ग्रिल पैन या कोई भी नॉन स्टिक पैन में भी आप चिकन को फ्राई कर सकते हो। जब दोनों तरफ चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो उसको निकाल लेंगे और ऐसे ही सारे चिकन को मैं फ्राई कर लूँगी।
फिर उसके बाद एक कढ़ाई में मैंने दोबारा और बटर डाल दिया है। अब उसमें हल्दी और कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे और गरम मसाला पाउडर डाल देंगे ताकि जो ग्रेवी है वो एक बढ़िया कलर आ जाए और हल्दी का जो टेस्ट है वो ग्रेवी में ना आए। अब जो मैंने मसाला पीस के रखा था तो उसको छन्नी में ऐसे डाल के छान के यूज़ कर लेंगे ताकि जो Butter Chicken का ग्रेवी है वो स्मूथ टेक्सचर आ जाए। तो सारे मसाले को ऐसे छान के यूज़ करने के बाद ये देखिए कितना एक स्मूथ टेक्सचर आया है Butter Chicken में। अब जो चिकन मैंने फ्राई करके रखा था तो चिकन को डाल देंगे और डाल के 10 से 15 मिनट तक चिकन को कुक होने के लिए रख देंगे। तो बीच में 5 मिनट के लिए मैं ढक दूंगी चिकन को ताकि जो चिकन है अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो 10 से 15 मिनट के बाद चिकन भी पक गया है। आप लास्ट में कसूरी मेथी डाल देंगे 2 टेबलस्पून और कसूरी मेथी को ऐसे हाथ से मसल के डाल देंगे ताकि जो कसूरी मेथी का फ्लेवर है और ज़्यादा इन्हेंस हो जाए। आप सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल लास्ट में 3 से 4 टेबलस्पून घर की मलाई या फ्रेश क्रीम डाल देंगे और डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके गैस को ऑफ कर देंगे। तो मलाई डालने के बाद और ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। अब चिकन को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। चिकन को निकाल लेने के बाद ऊपर थोड़ा सा बटर और मलाई और चॉप किया हुआ धनिया से मैंने चिकन को सर्व कर लिया है। तो बहुत ही ज़्यादा इजी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी Butter Chicken रेडी है, जिसको आप जीरा राइस, तंदूरी रोटी या नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आज की recipe आप लोगों को अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छी लगी है तो मेरी recipe को like एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। मिलती ही एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।